हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से पाइथन प्रोग्रामिंग यूज़ करके हम लोग जी you I application बना सकते हैं with the help of tkinter। और आज के इस क्लास में हम लोग Menubutton बनाने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। हमेशा की तरह यहाँ पे मैं क्या बोलूँगा, मैं बोलूँगा फ्रॉम tkinter import all, मतलब tkinter से सारा चीज़ को इंपोर्ट कर लो। ऑल के लिए यहाँ पे स्टार एस्ट्रिक का साइन दिया जाता है। उसके बाद में एक विंडो इंस्टेंट हम लोग यहाँ पे बना ले रहे हैं, मतलब एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं जिसका वेरिएबल का नाम विंडो में रख रहा हूँ और इससे एक्चुअली में हम लोगों को एक विंडो मिलता है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग टी के ब्रैकेट ओपन क्लोज कर लेते हैं और फिर इस विंडो को ओपन रखने के लिए यहाँ पे एक फंक्शन को और कॉल करना होगा, window dot main loop. Main loop एक फंक्शन है। ओके, उसके बाद में अब यहाँ पे हम लोग विंडो का हाइट और वाइट दे देते हैं। तो उसके लिए window dot geometry function use कर रहा हूँ मैं। यहाँ पे मैं 400 उसके बाद इंटू 200 कर दूंगा। ठीक है, तो ये इसका हाइट और वाइट हो जाएगा हमारे विंडो फॉर्म का। उसके बाद अब ड्रॉप डाउन मेनू हम लोग को बनाना है। ठीक है, मतलब Menubutton से ड्रॉप डाउन मेनू बनता है। ठीक है, तो वेरिएबल का नाम मैं यहाँ पे रख रहा हूँ ड्रॉप डाउन, और उसके बाद में यहाँ पे Menubutton फंक्शन हम लोग को लेना होगा। अब Menubutton फंक्शन में जैसे बाकी फंक्शन में हम लोग क्या करते थे, मास्टर को देते थे, that mean जिस विंडो के लिए बना रहे हैं उस विंडो को यहाँ पे हम लोग पास करते थे। यहाँ पे भी उसी तरह पास कर देना है। उसके बाद में इस ड्रॉप डाउन में हम लोग क्या लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं, तो उसके लिए टेक्स्ट यूज़ करते थे। यहाँ पे भी हम लोग टेक्स्ट यूज़ करेंगे और जो भी आप दिखाना चाहते हैं वो लिख देंगे। मैं यहाँ पे कोर्स लिस्ट दिखाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे कोर्स लिस्ट लिखूंगा। ठीक है, और इतना करने के बाद में इस ड्रॉप डाउन को हम अपने विंडो फॉर्म में अटैच करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे पैक फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे पैक लिखूंगा, ब्रैकेट ओपन क्लोज करूँगा और अगर मैं अभी आपको इसको रन करके दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे एक बटन आ रहा है कोर्स लिस्ट वाला, लेकिन अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा होगा क्योंकि हम लोगों ने इसके अंदर मेनू नहीं डाला है। ठीक है, ये Menubutton तो बना लिया मगर हम लोगों को मेनूज भी इसके अंदर डालना होगा। ठीक है, तो अब मेनूज डालने के लिए क्या करना पड़ेगा हम लोगों को, देखिए यहाँ पे हम लोग एक वेरिएबल और बनाएंगे मेनूज के लिए, जिसका नाम हम लोग यहाँ पे रख दे रहे हैं course, C O U R S E. ठीक है, इस, इसका नाम मैं रख देता हूँ कोर्स। और कोर्स के बाद में फिर हम लोग मेनू फंक्शन को कॉल करेंगे Menubutton बनाने, मेनूज बनाने के लिए। अब ये किसके लिए बन रहा है मेनू, ठीक है, ये ड्रॉप डाउन ऊपर में जो हम लोग Menubutton बनाए हैं ना, जिसका नाम हम लोग दिया है ड्रॉप डाउन, ये उसके लिए बन रहा है। उसीलिए यहाँ पे क्या करना होगा, हम लोगों को यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिखना होगा, उस वेरिएबल को यहाँ पास करना होगा।
और उसके बाद में फिर हम लोग जाएंगे नीचे और फिर क्या करना होगा, यहाँ पे, यहाँ पे हम लोगों को C O U R S C course, मतलब जो हम लोग मेनू का नाम दिए थे, डॉट एंड then add. और देखिए बहुत सारा कुछ ऐड करा सकते हैं हम लोग, चेक बटन ऐड करा सकते हैं हम लोग, रेडियो बटन ऐड करा सकते हैं। मैं, मैं ऐड कमांड यूज़ कर रहा हूँ और सिंपल यहाँ पे मैं कुछ मतलब लिखा हुआ दिखाना चाहता हूँ, तो इसके लिए यहाँ पे लेबल इक्वल टू और यहाँ पे जो भी आप दिखाना चाहते हैं, जैसे मैं एक दिखाना चाहता हूँ D C A, label equal to D C A, okay. और उसके बाद में अब इसको उसके आ, मतलब ड्रॉप डाउन में अटैच करवाना है मेनू को, तो उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन लिखना होगा, उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट, उसके बाद में यहाँ पे आपको लिखना होगा मेनू, और फिर जिस मेनू को आप उसके में अटैच कराना चाहते हैं ड्रॉप डाउन में उसका नाम देना होगा। तो हमारा मेनू का नाम क्या है, देखिए यहाँ पे कोर्स लिखे थे हम लोग, तो यहाँ पे हम लोगों को लिखना होगा कोर्स, ठीक है। इतना करने पे क्या होगा, इसको एक बार मैं काट दूँ, देखिए यहाँ तक दिख रहा होगा आप लोगों को। इतना करने पे क्या होगा, जैसे मैं इसको कंपाइल करूँ अभी, तो यहाँ पे कोर्स लिस्ट और कोर्स लिस्ट में यहाँ पे क्लिक करने पे देखिए यहाँ पे हमको डीसीए मिल रहा है। ये डीसीए जो अभी हम लोग मेनू के द्वारा हम लोग बनाए हैं, add command label equal to DCA, ये है। अच्छा, यहाँ पे एक लाइन भी आ जा रहा है, इसको हम लोग कैसे हटा सकते हैं, ये हम लोग देखे हैं जब हम लोग मेनू बार बना रहे थे एक बार, तो हम लोग देखे थे, ठीक है ना, उसमें भी हम लोग मेनू यूज़ किए थे। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, यहाँ पे सिंपली हम लोगों को टेयर ऑफ फंक्शन यूज़ करना होगा। टेयर ऑफ इक्वल टू हम लोग यहाँ पे जीरो लग रख देंगे, और उसके बाद फिर से अगर मैं इसको कंपाइल करूँ और फिर से मैं यहाँ क्लिक करके दिखाऊँ तो देखिए अभी वो लाइन नहीं आ रहा है, ठीक है। अच्छा, और भी आइटम इसी तरह से आपको उसमें डालना होगा, तो क्या करेंगे आप यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे और then फिर पेस्ट और फिर पेस्ट, और यहाँ पे अभी मैं दे देता हूँ A D D C A, और यहाँ पे मैं दे देता हूँ P G D C A, और उसके बाद में अगर मैं इसको फिर से कंपाइल करूँ और फिर से मैं यहाँ अगर क्लिक करूँ तो देखिए D C A, A D D C A, P G D C A, ये सारा चीज़ यहाँ पे दिख रहा है, ठीक। I hope कि आपको Menubutton बनाना समझ में आया होगा और समझ में आ गया है। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह का इसी तरह का वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए, तो उसके लिए बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।